Hello friends, welcome back to Priyanka kitchen studio. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर पनीर के कटलेट की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी उतना ही आसान है। मैंने बिल्कुल अलग तरीके से इसे बना के रेडी किया है, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिएगा और एक बार इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए सबको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ मैंने सबसे पहले लिया हुआ है 1 कप मटर, ये सीजनल मटर है जिसे मैंने मिक्सी जार में पीस लिया था। तो मैंने आलू लिए हैं जिसे उबाल के अच्छे से मैश कर लिया है। यहाँ पे तीन मैंने हरी मिर्च ली हुई है जिसे बारीक काट लिया है। एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है जिसे कि ग्रेट कर लिया था अच्छे से। और यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है जिसे चॉप कर लिया और वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया है। इन सारी चीज़ों के अलावा यहाँ पे मैंने 50 ग्राम पनीर लिया है जिसे कि ग्रेट कर लिया है। एक चम्मच मैंने यहाँ पे Chat Masala लिया है। यहाँ पे लेंगे Pizza Seasoning, ये ऑप्शनल है। और इसी के साथ यहाँ पे रेड Chilli flaks लेंगे। इसके साथ इसमें काली मिर्च और नमक भी जाएगा जो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पे कढ़ाई गरम करते हैं और इसमें वन टेबलस्पून ऑयल डाल दिया। ऑयल जैसे ही गर्म हो गया इसमें मिर्ची और अदरक डाल देंगे और इसे हम 10 से 12 सेकंड तक हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे जो हमने मटर पीस के रखी थी वो। तो यहाँ हमें मिर्ची और अदरक को ज़्यादा देर तक भुनना नहीं है, सिर्फ 10 से 12 सेकंड तक हल्का सा भुनना है। इसके बाद हम इसमें मटर डाल के अच्छे से भुनेंगे। तो मटर को भुनने में यहाँ पे लगभग पाँच से सात मिनट लगेंगे। जैसे ही मटर भुन जाएगी इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और इसका मॉइस्चर भी रिलीज़ हो जाएगा। तो यहाँ हमारी मटर भुन के रेडी हो गई है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसे हम ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। तो तब तक हम इसके फिलिंग की तैयारी करते हैं। तो फिलिंग बनाने के लिए एक बाउल लेंगे और इसमें जो पनीर हमने ग्रेट करके रखा था वो डाल देते हैं। इसी के साथ इसमें Chat Masala डाल देंगे। एक चम्मच से भी थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पे Chilli flaks डाला है। काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच। और यहाँ पे मैंने एक चौथाई चम्मच Pizza Seasoning डाली है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इसमें नमक डाल दिया एक चौथाई चम्मच स्वाद के अनुसार। इन सारी चीज़ों को हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे और यहाँ हमारी फिलिंग बन के रेडी हो गई है। इसको साइड कर लेते हैं। जो हमने मटर भून के रखा था वो भी अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब हम इसके लिए तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो हमने आलू उबाल के रखे थे वो डाल देंगे। इसके साथ प्याज डाल देते हैं, धनिया पाउडर डाल देंगे और नमक स्वाद के अनुसार लगभग एक चौथाई चम्मच डाल देंगे। और यहाँ मैंने एक चौथाई चम्मच से भी कम मैंने Chat Masala ऐड किया है और इसे बाइंडिंग अच्छी देने के लिए मैंने यहाँ पे तीन चम्मच जो है कॉर्नफ्लोर यूज़ किया है। आप चाहें तो यहाँ पे अरारोट का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक डो का फॉर्म बिल्कुल रेडी करेंगे। यहाँ हमारा डो बन के रेडी हो गया है। अब हम अपने हाथों को ग्रीस करेंगे और हम कटलेट बनाना स्टार्ट करेंगे। तो जितने साइज़ का हमें कटलेट बनाना है उतना पोर्शन हम इसमें से ले लेते हैं और इसे हम एक पहले चिकना पेड़ा बना के रेडी करेंगे।
और फिर इसे हथेलियों के बीच में रखे हम एक टिकिए का शेप देंगे। तो यहाँ पे हम जो बीच का पोर्शन है इस टिकिए का, वो थोड़ा पतला रखेंगे और साइड का थोड़ा सा मोटा रखेंगे। जब हम इसे इस तरह से करेंगे तो साइड में हमारे क्रैक्स भी होंगे, जिसे हम हाथ से अच्छे से इवन कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने अच्छे से बना लिया है और बीच में आप फिलिंग इसको भर देंगे, जो पनीर की बना के रेडी की थी, वो हम इसके बीच में डाल देते हैं और दोनों साइड से इसे अच्छे से सील कर देंगे। इस तरह से अच्छे से सील कर देंगे और फिर इसे हाथों के बीच में रखते हुए अच्छे से हम एक बार राउंड शेप में घुमा लेते हैं, जिससे कि ये फिर से पेड़े के शेप का बन जाएगा। और इसे हम हल्का सा प्रेस करेंगे और चारों तरफ़ से उंगलियों से अच्छे से इसे इवन करके कटलेट का शेप दे देंगे। बिल्कुल इस तरीके से हमारा ये कटलेट बन के रेडी हो गया है। इसे साइड में कर देती हूँ और मैं आपको एक और बना के दिखा दे रही हूँ। तो फिर से हम उतना ही पोर्शन फिर से लेंगे हाथ में और इसे हम फिर से एक चिकना पेड़ा बनाएँगे और फिर पेड़ा बनाने के बाद एक टिकिए का शेप देके बीच से इसे पतला रखेंगे और साइड से मोटा करेंगे और इसमें जो फिलिंग है हमारी पनीर की वो भर देते हैं और इसे भी हम सील कर देंगे। और इसे फिर से अच्छे से गोल घुमा के टिकिए का शेप दे देंगे और इसे हाथों से अच्छे से चारों तरफ़ से बराबर करके कटलेट बना देंगे। ये भी बन के रेडी हो गया है। इस तरीके से मैंने सारे कटलेट बना के अपने रेडी कर लिए हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। अब हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे शैलो फ्राई किया है तो तवा मैंने गरम कर लिया और इसमें मैंने तीन बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया। ऑयल जैसे ही गर्म हो गया एक एक करके सारे कटलेट डाल देंगे और लगभग यहाँ पे तीन से चार मिनट में एक कटलेट बन के रेडी हो जाएँगे। तो यहाँ मैंने फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से भुनेंगे, फ्राई करेंगे, जिससे कि जब तक अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो तीन से चार मिनट के बाद ये लगभग अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। इसे एक एक करके मैं सब पलट दे रही हूँ और इसी तरह दूसरे तरफ़ से भी अच्छे से सेक लेंगे। ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बने हुए हैं और दूसरे तरफ़ से भी पलट देते हैं। दूसरे तरफ़ भी देखिए कितने अच्छे से ये सिक कर रेडी हो गए कितने अच्छा गोल्डन कलर आया है इसका। हमारे कटलेट बन के रेडी हो गए हैं। अब इसे एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। यहाँ मैंने इसे टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो किसी और सॉस के साथ या किसी चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। आप एक बार इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। आपके घर में कोई भी पार्टी हो तो ज़रूर बना के इसे रख लीजिए और जब भी आपके घर में मेहमान आए तब आप इसे गर्मा गर्म सेक के सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी बनते हैं और आपके घर में मेहमानों को बहुत पसंद भी आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा जिससे मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिलेगी। Bye bye.